देखिए, आज जो टॉपिक हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके साथ इस सेशन में हम लोग Busy में डिस्प्ले का टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। हमने अब तक आपको दो क्लासेस दे दी, जिसमें डिस्प्ले में एक हमने ट्रायल बैलेंस कंप्लीट करा था और दूसरी क्लास में हम आपके साथ बैलेंस शीट को कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम Busy में डिस्प्ले के कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक को आपके साथ डिस्कस करेंगे और धीरे धीरे हमारा ये डिस्प्ले का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन, जिसके अंदर हम आपके साथ डिस्प्ले से रिगार्डिंग कुछ टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। मैं बता दूं, डिस्प्ले टॉपिक इसलिए इतना इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए क्योंकि जब भी आप Busy में जॉब करेंगे तो आपका रिपोर्टिंग सेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर आप लोगों का रिपोर्टिंग सेशन अच्छा हुआ तो आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी जॉब के दौरान, और अगर आपका रिपोर्टिंग सेक्शन अच्छा नहीं हुआ तो हो सकता है आपको डेफिनेटली प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए हम डिस्प्ले में आए, डिस्प्ले के अंदर अकाउंटिंग बुक के अंदर, और आज हम लोग अकाउंटिंग बुक से अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे माई डैशबोर्ड तक फिनिश कर लें, और फिर अपनी नेक्स्ट क्लास में हम लोग stock status, inventory, inventory summary and G S T report के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक अकाउंट बुक से। अकाउंट बुक में सबसे पहला आता है डे बुक। डे बुक का मतलब तो पता होगा कि एक दिन में जो भी आप ट्रांजेक्शन करते हो वो सारी डे बुक के अंदर आती है। आप एक दिन के अंदर जो भी ट्रांजेक्शन करते हो वो सारी की सारी ट्रांजेक्शन आपको कहाँ मिलती है, डे बुक के अंदर मिलती है। जब आप डे बुक पे जाओगे तो डे बुक में याद रखना वही ट्रांजेक्शन शो होगी, sale, purchase, sale return, purchase return, payment, receipt, journal, contra, debit note and credit note. यहां तक के जो वाउचर है अकाउंटिंग वाउचर कहलाते हैं और जो नीचे वाले वाउचर है वो इन्वेंट्री वाउचर कहलाते हैं। इसलिए जब भी आप डे बुक देखेंगे, जब भी आप डे बुक देखेंगे अकाउंट डे बुक, तो उसमें बिल्कुल आपको जो टॉपिक मिलेगा वो यही मिलेंगे जो मैंने आपको बताया। जब भी आप डे बुक निकालेंगे तो दो तरीके से डे बुक निकलती है। पहला होता है शो कैश बैलेंस। अगर आप कैश बैलेंस देखना चाहते हो, ठीक है, तो यस करो, और कैश बैलेंस नहीं देखना चाहते हो तो नो करो। जैसे ही आप नो करेंगे और इंटर मारेंगे तो आपसे स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट पूछेगा, और जैसे ही आप इस पर इंटर मारेंगे फिर ये आपके पास टॉपिक अनेबल हो जाएगा, जिसमें आपने एक दिन में परचेज, सेल, जितनी भी ट्रांजेक्शन करी होंगी ये सारी शो करेगा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम इस वाली को प्रेफर ना करके हम डे बुक किसकी निकालते हैं, कैश बैलेंस वाली को यस करते हैं और उसके बाद स्टार्टिंग डेट और एंडिंग डेट लिखते हैं और इस पर इंटर मार देते हैं। जैसे ही इंटर मारते हैं हमारी डे बुक खुल जाती है। मैंने अभी काफी बड़ी डे बुक खोल दी तो इस तरीके से आपको दिख जाएगी, जिसमें ये वाली साइड आपकी reciped होती है और ये वाली साइड payment. जब आप ऑल्ट पी करोगे, फ्रॉम Busy पर जाओगे और प्रिंट प्रीव्यू देखोगे तो उस समय आपको इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस पता चलेगी, जिसमें आपकी एक तारीख में कितना पैसा आया और कितना पैसा गया और लास्ट में आपका क्लोजिंग बैलेंस कितना बचा है वो बचा। फिर यही क्लोजिंग बैलेंस दस तारीख को ओपनिंग बन गया, फिर हमने कोई काम नहीं करा, यही बैलेंस आगे सेम रहा। फिर ये ओपनिंग बना, फिर इतने का माल बेचा, फिर ये क्लोजिंग बन गया।
फिर इतना ओपनिंग, इस तरीके से कंटिन्यू कंटिन्यू चलता जाएगा। क्लियर है? तो आप जब भी कभी भी Busy के अंदर डे बुक निकालने जाएं तो आप कोशिश करें कि आप यस वाली डे बुक निकालें। डे बुक का मतलब होता है एक दिन का जो भी लेखा जोखा होगा, चाहे जितनी ट्रांजेक्शन आपने करी हो, वो सारी डे बुक के अंदर शो होती है। इसके बाद टॉपिक आता है लेजर का। जब आप लेजर पर एंटर करोगे तो पहला आएगा अकाउंट्स वाइज और दूसरा आएगा मर्ज अकाउंट। आप अकाउंट वाइज पर क्लिक करोगे तो इसमें मिलेगा एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट, एक मिलेगा T shape format. T shape मतलब होता है कि आधे पेज पर आपका निकलेगा। हमने स्टैंडर्ड करा, स्टैंडर्ड करने के बाद all account, one party, group of और सिलेक्टेड, आपको जो भी पसंद हो। फिलहाल हमें एक पसंद है तो हम एक पर क्लिक करेंगे और जिसका भी नाम हम लिखेंगे, देखिए ये लेजर हमें शो हो जाएगा। एंटर मारेंगे और एफ टू जैसे ही करेंगे यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा कि हमने टोटल सात लाख आठ हजार दो सौ रुपए की परचेज करी, छियानवे हजार रुपए की हमने उसे payment दे दी, टोटल अभी हमें छह लाख बारह हजार रुपए उसे देने हैं। क्लियर? इस तरीके से मिल जाएगी। जब Busy में तुम ओल्ड प्लस एल करते हो ना, वो ओल्ड प्लस एल का जो टॉपिक है वो अकाउंट बुक के अंदर, लेजर के अंदर, अकाउंट वाइज में जाकर स्टैंडर्ड में वन अकाउंट, यहाँ से मतलब उसकी शॉर्टकट भी Busy ने दे रखी ओल्ड प्लस एल, लेकिन इस टॉपिक को अगर आपको लाना है तो आपको याद रखना होगा यहाँ से this this this. Clear? अब एक बार टी शेप फॉर्मेट देख लें। टी शेप पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ से एक पार्टी का नाम डाल दो तो इस तरीके से शो होगा। ये टी शेप फॉर्मेट में होता है। जब आप इसका प्रिंट आउट निकालने जाएंगे तो ये हाफ पेज में निकलेगा और आपका हाफ पेज सेव हो जाएगा, कुछ इस तरीके से आएगा, तो इसे बोलते हैं हम टी शेप फॉर्मेट। क्लियर? लेकिन अगर आप एक से ज्यादा देखना चाहते हैं तो आप इसमें स्टैंडर्ड रखें। स्टैंडर्ड में अगर एक पार्टी का तो वन अकाउंट, ग्रुप का करोगे तो यहाँ पर ग्रुप ऑफ अकाउंट, और जो भी आपको पसंद हो, चाहे वो सन्ड्री डेप्टर्स हो चाहे वो क्रेडिटर्स हो, यहाँ पर आप टाइप कर दोगे तो यहाँ पर सारे डेप्टर्स आ जाएंगे, यहाँ पर जितने भी होंगे वो आ जाएंगे। अगर आपको क्रेडिटर्स पसंद है तो आप क्रेडिटर्स डालेंगे तो आपके जितने भी क्रेडिटर्स होंगे वो आपको शो हो जाएंगे। कितना आपने उससे कितना कितना माल खरीदा, कब कब payment करी, सारी एंट्रियां आपको शो करेगी। दूसरा, जब भी आप कोई report निकालते हैं, जब भी आप कोई report निकालते हैं तो आप प्लीज इन टॉपिकों को पढ़ लिया करो, जैसे show voucher narration, show short narration, show optional field, show item detail, show bill reference, show apply filter, show daily balance, show purchase bill number, show इस तरीके से data chronological with in date, इसे यस कर लो तो इस तरीके से निकलता है। ठीक है। इसके बाद अगर आप ग्रुप ऑफ अकाउंट सीख गए, वन अकाउंट सीख गए, ऑल अकाउंट में सारे आ जाएंगे, चाहे वो आपके डेप्टर्स हो चाहे वो क्रेडिटर्स हो। लेकिन अगर आपको सिलेक्टेड अकाउंट चाहिए, चाहे वो डेप्टर्स हो क्रेडिटर्स, बस आप सिलेक्टेड अकाउंट पे जाओ, क्लिक करो और जो भी आपको पसंद है उसे क्लिक करके ओके कर देना। क्लियर है। इसके बाद आता है आपके पास मर्ज अकाउंट। अगर आप मर्ज अकाउंट पे क्लिक करोगे तो यहाँ अकाउंट वाइज समरी मिल जाएगी। जो भी आपको अकाउंट ग्रुप वाइज समरी चाहिए आप उस पर क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से शो हो जाएगी। ठीक है, इसमें सारे डेप्टर्स की ट्रांजेक्शन शो करेगा मर्ज, कि टोटल आपने डेप्टर्स को कितने लाख का माल बेचा और टोटल आपको कितना पैसा मिला, यहाँ पर सब शो करेगा। क्लियर। इसे कहते हैं अकाउंट मर्ज वाइज। बिल्कुल। इसके बाद नेक्स्ट आता है कैश बैंक बुक।
पहला आता है सिंगल। अगर आपको किसी एक एक की देखनी, जैसे आपको कैश देखना है, आप ऑल्ट प्लस एल करके भी देख सकते हैं, यहाँ भी आकर देख लेंगे। जैसे आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर बस अंतर यह है कि जब आप ऑल्ट करते हो, ऑल्ट प्लस एल करके कैश निकालते हो तो वहां पर डेबिट लिखा होता है, वहां क्रेडिट लिखा होता है। यहाँ पर आपको रिसीव और यहाँ payment मिलेगा। बाकी हर एक पॉइंट सेम है, कोई अंतर नहीं है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ से बैंक निकालोगे तो बैंक भी ऐसा ही निकलेगा, वो भी कोई अंतर नहीं है। क्लियर। लेकिन इंपॉर्टेंट टॉपिक है मल्टी कॉलम। अगर तुम लोगों को कैश और बैंक एक साथ देखना है, जब आप किसी रिटेल शोरूम में काम करेंगे जिसमें आपकी ड्यूटी आठ घंटे की है, बारह घंटे की, उसके बाद जैसे आपकी शिफ्ट चेंज होती है तो आप सामने वाले को एक प्रिंट आउट निकाल के दोगे कि सर अब तक मैं जब बैठा था तो मेरे पास इतना पैसा आया है, कैश में इतना, बैंक में इतना, पेटीएम के थ्रू इतना, वीजा कार्ड के थ्रू इतना, डेबिट कार्ड के थ्रू इतना। तो उस समय हम लोग मल्टी कॉलम का यूज करते हैं। मल्टी कॉलम आता नहीं, बनाना पड़ता है। बनाने के लिए हम एडमिनिस्ट्रेशन में, कॉन्फ़िगरेशन में, और हमें यहाँ से मिलेगा कॉलमर report, और कॉलमर में कैश, और यहाँ से पहला हम चाहते हैं कैश, दूसरा चाहते हैं बैंक, लेकिन एटलीस्ट पांच होने चाहिए। This account has already been use. ठीक है, अब हमें पांच चाहिए तभी हमें मिलेगा। तो हमने यहाँ से बना लिया एक एफ थ्री करके, हमने लिख दिया वीजा कार्ड, हमने यहाँ से डाल दिया बैंक में और सेव कर दिया। एक बना लिया पेटीएम, तो हमने यहाँ से लिख दिया पेटीएम, ग्रुप में बैंक अकाउंट डाल दिया। एक हमने बना लिया डेबिट कार्ड, और हमने इसे भी बैंक में डाल के सेव कर दिया। सेव हो गया। इसका बेनिफिट ये होगा कि जब मुझे देखना होगा कि मेरे किस बैंक से कितना पैसा आया, किस बैंक में कितना पैसा गया, तो बस मैं मल्टी कॉलम पर आऊंगा, स्टार्टिंग और एंडिंग डेट डालूंगा, और जैसे ही मैं शो पर क्लिक करूंगा तो ये मुझे बताएगा डेट वाइज कि सर कैश में टोटल तीन लाख आया था, एक लाख चालीस हजार रुपए की payment करिए और साठ हजार रुपए बचा हुआ है। सर इस समय इसमें आपका एच डी एफ सी में दस हजार आया था, अस्सी हजार चला गया और फिर दो लाख आ गया, टोटल मिला के अब एक लाख तीस हजार बचा हुआ है, बाकी किसी में कोई transaction नहीं हुई है। ऐसे आ जाओ बाईस तारीख को, सर टोटल मिला के बाईस तारीख को इतना पैसा आया था, गया एक भी नहीं, तो इतना बैलेंस बचा हुआ है। क्लियर। ऐसी सर हमारे एच डी एफ सी में एक तीस आया था, मतलब पहले का ओपनिंग था, बचा इतना इतना। तो इस तरीके से आप अपनी report निकाल सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आप ओल्ड पी करेंगे तो देखो यहाँ से आपको एक प्रॉपर report मिलेगी जो Busy के अंदर बहुत अच्छी तरीके से डिजाइन की गई है। आप इसे जूम कर लें तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नीचे आता है bank book as per clear date. ये जब हम आपको बैंक रिकंसिलिएशन सिखाएंगे तब बताएंगे, अभी नहीं बता रहे। इसके बाद आता है account register standard format. Busy में दो तरीके से आप report निकाल सकते हैं सेल की। पहला, सेल की लिस्ट में जाकर आप निकाल सकते हैं, परचेज की लिस्ट में जाकर निकाल सकते हैं, हर चीज की लिस्ट में आके निकाल सकते हैं। वैसे ही यहाँ पर भी एक लिस्ट बनी हुई है सेल रजिस्टर। देखो यहाँ तो जब आप लिस्ट निकालोगे ना, <coughs> जब आप यहाँ लिस्ट निकालते हैं तो यहाँ आइटम का नाम, पार्टी का नाम सब आता है, इस तरीके से आती है।
report निकालोगे तो आइटम का नाम, लेकिन टोटल नहीं आता। अगर आप इसमें से शो वैल्यू ऑफ आइटम को यस भी कर दोगे ना तो पता ये आइटम वाइज दिखाता है। हमें ना चाहिए कि इस पार्टी को हमने कितने लाख का माल बेचा, तो उसके लिए आपको Busy के अंदर आना है, यहाँ से आपको डिस्प्ले पर जाना है, डिस्प्ले के बाद आपको अकाउंट्स बुक्स में जाना है और बुक्स के बाद अकाउंट Register में जाकर यहाँ से मिलेगा सेल Register. यहाँ ऑल सेल टाइप करोगे तो जैसे आपने लोकल में कितना माल बेचा, अदर स्टेट में तो वैसे भी निकाल सकते हो। मैंने कहा all sale type, all party, और जैसे ही मैं इंटर मारूंगा तो देखो लिस्ट तो निकलेगी, लेकिन bill वाइज कि हमने एक bill शिव कृपा को इतने का बेचा, कैश का इतने का बेचा, एम एस गारमेंट को इतने का बेचा, एस एम को इतने का बेचा और शिव कृपा को इतने का बेचा। आप चाहते हो साथ साथ टैक्स भी शो हो जाए तो आप यहाँ से शो, आप चाहते हो टैक्स भी शो हो जाए तो आप शो बाइफर्केशन ऑफ अमाउंट पे यस कर देना। जैसे ही आप बाइफर्केशन पे क्लिक करोगे तो आपको ये बता देगा कि आपने टोटल कितने का माल बेचा, किस पे कितना टैक्स लगा, जितना भी होगा वगैरह वगैरह वो सब आपको यहाँ शो कर देगा। क्लियर है? इस तरीके से आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर चाहिए तो आप मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं। अगर आपको पार्टी का जी एस टी नंबर चाहिए तो आप वो भी देख सकते हैं। साथ साथ अगर आपको सेल रिटर्न भी चाहिए तो आप वो भी यहाँ से देख सकते हैं। फिलहाल हमें अभी उसकी आवश्यकता नहीं है। इसके बाद ऐसी परचेज रिटर्न है, ऐसी सेल रिटर्न, सारे टॉपिक यहाँ बनाए गए। क्लियर है? इसके बाद नीचे जो टॉपिक आता है वो आता है अकाउंट Register कॉलमर। इसका मतलब होता है कि आप इस report को अपने हिसाब से भी डिजाइन कर सकते हैं। तो आप यहाँ जाएंगे, एंटर मारेंगे तो लिख के आएगा no column defined, no no format have been defined for the registration register, kindly go to administration and then configure account books to define the column. तो आपको ये बनाना पड़ता है, इसमें आप अपनी मर्जी से बना सकते हैं। कैसे? आपको सबसे पहले आना है एडमिनिस्ट्रेशन में, फिर जाना है कॉन्फ़िगरेशन, फिर जाना है कॉलमर report और फिर जाना है आपको अकाउंट Register में, और सबसे पहले यहाँ सेल लिख दो। सेल लिख दिया, फॉर्मेट का नाम जो भी हो वो डाल दो। जैसे फॉर्मेट का नाम लिख दिया हमने न्यू सेल, इंटर मारा, सेव हो गया। फिर हम सेल Register पे आएंगे, न्यू पर जाएंगे और यहाँ से हम हेडर ले लेंगे, हेडर नहीं बॉडी लेंगे। जैसे ही हम बॉडी पर क्लिक करेंगे ना तो देखो इसमें जो बाय डिफॉल्ट चार फॉर्मेट बन जाएंगे, जैसे voucher, bill date, party name, voucher, bill name और अमाउंट और ग्रैंड टोटल। इसके बाद अगर आपको कोई और फील्ड चाहिए, जैसे आप पार्टी का मोबाइल नंबर लाना चाहते हैं तो वो अकाउंट के अंदर से ले आए। अगर आइटम के अंदर से कोई चीज लाना चाहें तो आइटम, जैसे पार्टी का मोबाइल नंबर एंटर मारो, क्या चाहिए यहाँ पढ़ लो, यहाँ से अकाउंट नहीं, नहीं अकाउंट नहीं, वाउचर फील्ड में से जो भी ले, जैसे पार्टी का चाहिए तो यहाँ से पढ़ लो और ले लो पार्टी का मोबाइल नंबर। देखो नीचे आएगा, यहाँ नीचे कहीं आएगा पार्टी मोबाइल नंबर, यह पार्टी मोबाइल नंबर, एंटर मारो और सेव कर दो, चालीस डाल के सेव कर दो। यहाँ वाउचर फॉर्मेट में चले जाओ। इसके बाद अगर आपको कुछ भी चाहिए इसमें से पढ़ लो और उसके बाद इस तरीके से सेव कर दो, इसे एफ नाइन करो और सेव करो। जब ये फॉर्मेट बन जाएगा तो उसके बाद देखिए अब तुम जब कॉलमर पे आओगे, सेल रजिस्टर पे जाओगे, ऑल टाइप पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको अपने फॉर्मेट का नाम चुनना है और जैसे ही ओके करोगे तो जो आपने फॉर्मेट टाइप करेंगे वो सब आ जाएंगे यहाँ पर। क्लियर। हम क्या करते हैं, जब हमें कुछ नई नई रिपोर्ट्सों की आवश्यकता होती है ना, तो हम कस्टम कॉलम नहीं बनाते, हम यहाँ पर अकाउंट रजिस्टर के अंदर ही कुछ कॉलम को डिफाइन करके अपनी report को प्रॉपर तरीके से बना लेते हैं। इसके बाद आता है अकाउंट एक्टिविटी report. तो अगर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप किसी के बारे में देखना चाहो तो आप उसके अकाउंट एक्टिविटी report चेक कर सकते हो कि उसने हमने उसके साथ कब कब ट्रांजेक्शन करी है और उससे हमें कितना बैलेंस लेना है। इसके बाद पार्टी डे बुक, अगर आप किसी एक पार्टी की डे बुक देखना चाहते हैं तो आप पार्टी की भी डे बुक देख सकते हो, कोई अंतर नहीं, लेकिन ये बिल्कुल डिट्टो कॉपी पेस्ट होती है, जैसे आप ऑल्ट प्लस एल करते वैसे ही आता है। दूसरा, अगर आपको कोई टॉपिक ज्यादा पसंद है ना, या तो आप उसकी शॉर्टकट बना लेना। कैसे, ऐड टू फेवरेट कर दो। यहाँ पर तुम ऐड टू फेवरेट पर जैसे ही क्लिक करोगे ये उसकी एक शॉर्टकट बन जाएगी। यहाँ पर आ जाना, ऐड टू फेवरेट में शो हो जाएगी। लेकिन आप चाहते हो इसकी शॉर्टकट बनाना तो यहाँ नीचे होता है क्रिएट शॉर्टकट और कंट्रोल प्लस वन कर दो, देखिए आपकी शॉर्टकट बन गई बन गई। आप कभी भी कहीं भी खड़े हो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल वन दबाओगे, देखिए वो खुल जाएगा पार्टी डे बुक। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इसके बाद अकाउंट समरी में आता है डेली बैलेंस। अगर आपको डेली बैलेंस देखना है तो आप जा सकते हैं किसी पार्टी का, तो वहां से आपको डेली बैलेंस मिल जाएगा कि कैश में एक तारीख को कितना था, पांच तारीख को कितना हुआ, इकतीस को कितना हुआ, इकतीस बारह को कितना हुआ। ऐसे अगर आपको कैश देखना है तो आप कैश भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से दिखाएगा, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा यूज होता है डेली समरी। तो आप इस पर क्लिक करो, यहाँ से कैश लिख दो। जैसे ही मैंने कैश लिखा तो देखो ये बताता है कि सर एक तारीख को मेरे पास कैश एक लाख अस्सी हजार आया, बीस हजार चला गया, टोटल एक साठ बचा। फिर जो एक साठ क्लोजिंग था वही बाईस तारीख को ओपनिंग बन गया, एक लाख साठ हजार में उन्नीस हजार चार सौ सत्रह आए, इतना बैलेंस हो गया। फिर तीस तारीख को इतना बैलेंस हो गया, इतना आया इतना गया, इतना बचा, इकतीस पांच को इतना बैलेंस आया था, इतना गया और इतना बचा। तो इस तरीके से आपको डेली report मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद आप नीचे आओ मंथली, अगर आप किसी की मंथली report देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। आपको अकाउंट्स पर क्लिक करना है, वन पार्टी डालना है और जैसे ही आप कैश लिखोगे तो आपको उसकी मंथली report मिल जाएगी कि आपने अप्रैल मंथ में कितना पैसा रिसीव करा, अप्रैल मंथ में कितना गया, मई में कितना आया और कितना गया, टोटल मिला के जितना बैलेंस होगा वो आपको शो कर देगा इस तरीके से। ऐसे अगर आप बैंक देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से बैंक देख सकते हैं, मैंने बैंक निकाल के आपके सामने रख दिया, तो प्रॉपर इस तरीके से आपको report शो करेगा। क्लियर। इसके बाद इसकी शॉर्टकट की कंट्रोल ए होती है। अगर आपने Busy से आप अपनी कीबोर्ड से कंट्रोल ए दबाएंगे तो आपकी देखो मंथली report आएगी। मैंने कंट्रोल ए दबाया तो देखिए पार्टी की मंथली report आ गई। ठीक है, एक ऐसे होती है हॉरिजॉन्टल, इसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है, बिल्कुल डिट्टो कॉपी पेस्ट होती है, लेकिन ये मंथ वाइज दिखा देगा सभी पार्टी की। यहाँ आपसे पूछता है या तो ऑल अकाउंट या फिर ग्रुप ऑफ अकाउंट या फिर सिलेक्टेड। मैंने कहा ग्रुप ऑफ अकाउंट, जैसे ही मैं करूंगा तो किसी भी एक पार्टी की मंथली दिखा देगा कि आपने एम एस गारमेंट से कितना डेबिट करा, अप्रैल में कितना क्रेडिट करा। ऐसी one by one month wise one आपको ये सारी रिपोर्टें शो कर देगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट आता है कंसोलिडेटेड समरी। अगर आप पार्टी की report देखना चाहते हैं, चाहे वो सिंगल पार्टी हो चाहे वो मल्टी पार्टी हो, आप ये देखना चाहते हैं मैंने उससे कितना लिया और उसको कितना दिया, तो आप कंसोलिडेटेड पर आए, अकाउंट वाइज पर क्लिक करें। पहला होगा ऑल अकाउंट, दूसरा होगा ग्रुप ऑफ अकाउंट। आप ऑल अकाउंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, आप ऑल पे करेंगे सारा आ जाएगा, लेकिन अगर आप ग्रुप ऑफ अकाउंट्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ किसी ग्रुप की ही आपको report मिलेगी, जिसमें ए के सॉफ्टवेयर, एस के सॉफ्टवेयर से आपने चालीस हजार चार सौ बत्तीस रुपए का डेबिट करा और क्रेडिट करा था तीन लाख अस्सी हजार चार सौ बत्तीस रुपए। टोटल आपको इसको तीन लाख चालीस हजार रुपए देने। आपको पता होगा जिसके आखिरी में सी आर आता है उस समय पैसा देना होता है। क्लियर है। टोटल मिला के हमें डेप्टर्स को नौ लाख बावन हजार रुपए देने हैं। क्लियर है। दोबारा अगर आपको डेप्टर्स देखना है तो यहाँ पर डेप्टर्स टाइप करें तो यहाँ से डेप्टर्स मिल जाएगा। एम एस गारमेंट को आपने पिचासी हजार का माल बेचा, उसने एक रुपया भी नहीं दिया। इसने आपने दो लाख तिहत्तर हजार नौ सौ छियानवे का माल बेचा तो उसने एक लाख तिहत्तर हजार नौ सौ छियानवे रुपए दे दिए। ऐसी एस एम सॉफ्टवेयर ने इतने का पैसा दिया, इतने का हमने उसे माल दिया, इतना पैसा उसने दिया और इतना बचा। टोटल हमें डेप्टर से एक लाख चौरानवे हजार एक सौ चौसठ रुपए लेना है। ठीक है, इस तरीके ऐसे आता है account group wise all group, यहाँ पर सारे ग्रुपों की report दे देगा कि हमें बैंक से कितना डेबिट हुआ, कितना क्रेडिट हुआ, कैपिटल से कितना डेबिट हुआ, कितना क्रेडिट हुआ, कैश से कितना डेबिट, कितना क्रेडिट, टोटल एक report आपको बन के आ जाएगी। क्लियर है। अगर आप लोगों से कभी भी कोई report मांगे तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चाहे वो डेप्टर्स की मांगे या वो आपसे क्रेडिट की रिपोर्ट्स मांगे, तो आप यहाँ से आप उसे दोगे। इसके बाद नीचे आता है ट्रांजेक्शन समरी। अगर आप ट्रांजेक्शन समरी में आओगे तो यहाँ से अगर ऑल अकाउंट्स करोगे तो पता है यहाँ पर उस पार्टी की report दिखा देगा कि तुमने इस वाली पार्टी को या इस वाले अकाउंट्स को तुमने किस वाउचर के अंदर यूज करा है। यहाँ सारे वाउचर आएंगे, ओपनिंग बैलेंस से लेकर ट्रांजेक्शन में जितने वाउचर होते हैं सब आपको यहाँ शो करेंगे। क्लियर है, इस तरीके से मिल जाएगी। इसके बाद आता है मैक्सिमम मिनिमम, ठीक है, क्या लिखा है, मिनिमम मैक्सिमम कैश बैलेंस। इसका मतलब ये होता है कि अगर तुम्हें किसी का मिनिमम और मैक्सिमम बैलेंस देखना है तो आप देख सकते हैं। कैश का मिनिमम था एक लाख साठ हजार रुपए और मैक्सिमम था तीन लाख अठहत्तर हजार छह सौ छियासठ रुपए। अगर आप बैंक का देखना चाहते हैं तो आप बैंक का मिनिमम देख सकते हैं, बैंक का मिनिमम था इक्कीस हजार तीन सौ छप्पन रुपए और मैक्सिमम एक लाख तीस हजार रुपए। क्लियर। ऐसी आता है अकाउंट लेजर कंपैरिजन। अगर आपको दो लेजर के बीच में कंपैरिजन करना है तो आप अकाउंट लेजर कंपैरिजन में आएंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे, जैसे मैंने कहा अकाउंटिंग चार्ज और कन्वेंस चार्ज में कितना हमारा खर्चा हुआ, तो यहाँ से एक report मिलेगी। ठीक है, तो देखो अकाउंट चार्ज तीन हजार रुपए का हुआ था, कन्वेंस छब्बीस सौ रुपए का हुआ। तो इस तरीके से इसके बाद आप स्टार्ट पर डबल क्लिक करोगे तो ये आपको कंपैरिजन दिखा देगा। क्या दिखा देगा? ये आपको इस तरीके का कंपैरिजन दिखा देगा। इसके बाद नीचे आता है party ageing FIFO basis report. पता है एजिंग का मतलब, एजिंग का मतलब होता है बुढ़ापा। अगर आपको स्लैब वाइज किसी की report देखनी है कि इस पार्टी में से जीरो से तीस दिन कितना पैसा लेना था, इकतीस से साठ दिन कितना लेना था, इक्यानवे से नब्बे दिन कितना, तो आप party ageing FIFO base report निकाल सकते हैं। फीफो का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर रिसीवेबल जिससे पैसा लेना है तो आप क्लिक करेंगे पार्टी वाइज ऑल पार्टी, तो यहाँ पर देखो सभी पार्टी की report आ जाएगी। इससे जीरो से तीस दिन कितना है, क्या इकतीस से साठ दिन, इकसठ से नब्बे दिन, इक्यानवे से एक सौ बीस दिन। पता है यहाँ सब ग्रेटर देन वन फिफ्टी क्यों दिखा रहा है? क्यों? क्योंकि मैंने report इकतीस मार्च की ओपन की है। अगर मैं इस report को कम कर देता, कितना कर देता, तीस छह कर देता, तो आप देखना इस report में कम आ गया। ये कितने दिन में आ गया? इकसठ से नब्बे दिन के बीच में आ गया कि इन लोगों को मैंने इकसठ से नब्बे दिन हो गए, इन्होंने मुझे अभी पैसा नहीं दिया। क्लियर है? तो इस तरीके से मिलता है। आप चाहो तो इन डेज को कम भी कर सकते हैं। कैसे? इन डेज को कम करने के लिए आपको जाना होगा एडमिनिस्ट्रेशन में, कॉन्फ़िगरेशन में, और यहाँ से मिलेगा एजिंग एनालाइज टाइम स्लैब। तो इस पर क्लिक करेंगे, अकाउंट्स में जाएंगे, जीरो से बीस दिन, इक्कीस से चालीस दिन, इकतालीस से साठ दिन, इकसठ से अस्सी दिन और इक्यासी से सौ दिन। इस तरीके से आप कर सकते हैं। और जैसे ही आप यहाँ आके देखेंगे तो अब इनके स्लैब चेंज हो गए होंगे। तो इस तरीके से आपको report मिलेगी। ठीक है, तो कंपनी वाले इस तरह की डिमांडें भी हमसे करते हैं, तो प्लीज आप इन चीजों के बारे में, ठीक है, तो कंपनी वाले हमसे इस तरह की डिमांडें करते हैं, ये भी आपको पता होना जरूरी है। इतना हो जाने के बाद अब आपके पास नेक्स्ट टॉपिक आता है parting ageing FIFO basis report. पता है इस report में आप क्या करोगे? इस report में जैसे ही आप क्लिक करोगे तो बस ये पेबल वाली पार्टी का दिखाएगा कि आपको किस पार्टी को कितना देना है। क्लियर है कि किस पार्टी को इक्यासी से सौ दिन हो गए, किस पार्टी को किससे कितने दिन हो गए, ये इस तरीके से आपको report शो करेगा। अगर आप इनके डेज को कम कर दोगे तो इस तरीके से आपको शो करेगा। क्लियर? तो अगर आप कहीं उधार में काम करते हैं, जिसे आपको बार बार पता करना है कि मैंने उसे तीस से तीस दिन कितने हो गए, इससे इतने दिन कितने हो गए, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं।
इसके बाद नीचे आता है सेटलमेंट समरी। आप सीरीज वाइज क्लिक करें, यहाँ पर सेल लें, ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सेटलमेंट आ जाएगा। लेकिन हमारा भी कोई सेटलमेंट नहीं हुआ तो यहाँ पर सेटलमेंट आता है। इसके बाद आता है सेटलमेंट डिटेल, ठीक है, तो ये भी वही टॉपिक है। इसके बाद आता है लेजर अप स्पेक्ट, तो इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको एक report शो करेगा जो बिल्कुल सेम होती है, जिसमें टोटल आपने एस एस सॉफ्टवेयर से परचेज कितने की करी, ठीक है, उस पर सी जी एस टी कितना लगा, उस पर एस जी एस टी कितना लगा और टोटल उसका टी डी एस ऑन commission कितना। मतलब अगर तुम्हें उस पार्टी से पता करना है कि परचेज कितने की हुई है, टैक्स कितना लगा है और अदर एक्सपेंस कितना, तो आप वो देख सकते हैं इस तरीके से। क्लियर है, ठीक है, वो हेड वाइज टोटल दिखाता है। इसके बाद पार्टी विदाउट इनवैलिड पैन, ऐसी कौन कौन सी पार्टी है जिसने आप जिसने आपने उनके साथ काम किया लेकिन उनका पैन नंबर गलत था, तो यहाँ चले जाओ, यहाँ देख सकते हैं सिंगल transaction, मैंने कहा सिंगल transaction दिखा दो। अच्छा किसकी देखनी है, मैंने कहा सन्ड्री डेप्टर्स की, तो यहाँ पर सन्ड्री डेप्टर्स की दिखा देगा। पता है यहाँ पर कोई transaction नहीं दिखा रहा, क्या लिखा है पार्टीज विदाउट इनवैलिड पैन, और अमाउंट कितने से ऊपर बोला है, दो लाख से ऊपर। अगर मैं अमाउंट की वैल्यू एक लाख कर दूंगा तो वो पार्टियां एक लाख से भी कम नहीं है कोई भी। तो मैं इसे क्या कर देता हूँ, मैं ऐसा करता हूँ बीस हजार कर देता हूँ, शायद आप कोई पार्टी है, कोई पार्टी नहीं। चलो मैं एक transaction करके दिखा देता हूँ इनवैलिड पैन नंबर की। लोकल की पार्टी है एफ थ्री करके party A B C, group में सन्ड्री डेप्टर्स, रजिस्टर्ड पार्टी डालते हुए यहाँ पर G S T number zero seven F S N P S four eight seven nine, ठीक है, सी वन जेड सिक्स, और इंटर मार के मैंने इसे सेव कर दिया। ये इनवैलिड पैन था, मैंने यहाँ टाइप करा, ठीक है, इंटर मारा और इससे मैंने पैकिंग चार्ज ले लिए साठ हजार रुपए, ऐसी ताकि bill की वैल्यू कितने से ज्यादा हो जाए, दो लाख दस हजार से ज्यादा हो जाए या दो लाख से ज्यादा हो जाए। मैंने इसे सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं कहाँ गया, अकाउंटिंग समरी पर आया, पार्टी विदाउट पैन पर गया, सिंगल transaction पे आया, और जैसे ही क्लिक करूंगा ये अब भी नहीं दे रहा। क्यों? क्योंकि ग्रुप में क्या लिखा है सस्पेंस, हमें यहाँ रखना होगा सन्ड्री डेप्टर्स। तो देखिए सन्ड्री डेप्टर्स में ये पार्टी जिसमें लिखा है पैन not mention, एक पार्टी जिसके अंदर हमने तो पैन ही मेंशन नहीं करा। क्लियर है? इस तरीके से, मतलब अगर आपको ये पता करना है कि किस किस पार्टी का हमने पैन नंबर नहीं डाला, उस पार्टी का यहाँ डाल सकते हैं। क्लियर है? वो पता कर सकते हैं। एक होता है पार्टी टर्नओवर डिटेल, जैसे हमारी सेल होती है, अगर हमें हमसे हमारा कोई टर्नओवर पूछता है तो हम ऑल्ट प्लस एल करते हैं, यहाँ पर सेल लिखते हैं और यहाँ से अपना टर्नओवर बता देते हैं इतने लाख इतने करोड़ का है। क्लियर है? लेकिन अगर तुमसे कहीं बताओ पार्टी वाइज किसका कितना टर्नओवर है, तो यहाँ से ऑल पार्टी करोगे और जैसे इंटर मारोगे तो यहाँ देखना सभी पार्टी का टर्नओवर आ जाएगा। ए बी सी का इतना है, कैश का इतना है, बैंक का इतना, तो ये बोलते हैं पार्टी वाइज टर्नओवर। क्लियर? इसके बाद कैश क्रेडिट सेल, ऐसी कौन सी पार्टी जिसको हमने कैश में माल बेचा, ऐसी कौन सी पार्टी जिसको हमने उधार पे माल बेचा। तो मैंने यहाँ से क्रेडिट लिया, देखो क्या करा मैंने, यहाँ पर आया कैश क्रेडिट समरी पर क्लिक करा, एक होता है डेली, मैंने कहा डेली नहीं मंथली दिखाओ। तो जैसे ही मैंने मंथली देखा तो अप्रैल में ठीक है हमने कैश में उन्नीस हजार चार सौ सत्तर का माल बेचा और उधार में पांच लाख अठहत्तर हजार एक सौ साठ रुपए का, टोटल पांच लाख सत्तानवे हजार छह सौ तीस रुपए का हमने माल बेचा।
क्लियर। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। ऐसी कैश और क्रेडिट परचेज, हमने कितना कैश में परचेज करा, कितना हमने क्रेडिट में परचेज करा। तो सर हमने एक रुपए का भी कैश में नहीं खरीदा, सारा क्रेडिट में परचेज करा है। तो इस तरीके से शो हो गया। क्लियर। एक होता है पार्टी कैश समरी। अगर तुम पार्टी कैश समरी पर क्लिक करोगे तो जिस भी पार्टी से तुम्हें कैश रिसीव हुआ होगा तो यहाँ शो हो जाएगा। ठीक है, देखो अकाउंटिंग चार्ज तीन हजार रुपए, कमीशन this, ठीक है, यहाँ पर शाहरुख कैपिटल एक लाख, शिव शिव कृपा से आपको एक लाख तिहत्तर हजार नौ सौ छियानवे रुपए रिसीव हुए। तो अगर आपको ये पता करना है ना कि इस पार्टी से कितना कितना कैश अब तक report हो, रिसीव हो चुका है, तो आप यहाँ से पार्टी कैश में जाओ, ऑल अकाउंट की जगह यहाँ से ग्रुप कर दो और स्पेशली सन्ड्री डेप्टर्स की लिस्ट लेना कि सर अभी तक शिव कृपा ने आपको कैश में पैसे दिए। ऐसे अगर आपको क्लिक करना है सन्ड्री क्रेडिटर, तो आपने किसी हाँ एस के को दिए सर चालीस हजार चार सौ बत्तीस रुपए कैश में, इस तरीके से। इसके बाद है कैश अगेंस्ट इनवॉइस। अब हमें पता करना है ऐसी कौन सी पार्टी जिसने मुझे अपना जी एस टी नंबर तो दिया, मुझसे माल भी खरीदा, लेकिन payment कैश में खरीदी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ऑल, और जैसे ही इंटर मारेंगे तो देखो यहाँ पर आ जाएगा सर एक ही पार्टी जिसने हमसे कैश में माल लिया था और कैश में payment दे दिया। लेकिन मेरे पास एक पार्टी और है, ठीक है, जो अनरजिस्टर्ड है। मैंने एक पार्टी बनाई, इसका नाम मैंने डाल दिया पवन, पवन ग्रुप में सन्ड्री डेप्टर्स। पार्टी ये अनरजिस्टर्ड है, दिल्ली की है। मैंने यहाँ से अनरजिस्टर्ड रखा, मेंटेन वाला टॉपिक को नो करा और सेव कर दिया। इसे करने के बाद मैंने यहाँ से एक सॉफ्टवेयर भेज दिया या दो सॉफ्टवेयर भेज दिया, टैक्स लगाया और बिल को सेव कर दिया। इस पार्टी ने मुझे सेम डेट में ही कैश दे दिया। मैं बाईस चार में गया, मैंने यहाँ पर लिखा पवन, तो यहाँ से पवन लिखा और पैंतीस हजार चार सौ रुपये उसने मुझे कैश में दे दिया। तो मुझे ऐसी पार्टी पता करनी है जो मुझसे माल तो लेकर गई है अपने नाम से, लेकिन payment कैश में खरीदी की है उसने। तो आप जाएंगे अकाउंट समरी में, कैश अगेंस्ट इनवॉइस पर जाएंगे, यहाँ से आप ले लेंगे ऑल, और जैसे ही इंटर मारेंगे तो यहाँ पर एक ही पार्टी दिख रही है जिसकी पर्टिकुलर सेटलमेंट दिखा रहा है। मैं यहाँ से वन अकाउंट कर दूं, क्या नाम था उसका, पवन, तो यहाँ से पवन लिख दूं और जैसे ही इंटर मारूंगा तो उसका नाम नहीं आ रहा, आना चाहिए था। ठीक है, ये पैंतीस चार सौ इस तरीके से आ रहा है। ठीक है, इस तरीके से आप report निकाल सकते हैं। क्लियर। इसमें ओनली वही आएंगे जिसको आपने कैश में माल बेचा है। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ से ऑल कर देंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर शो हो जाएगा। क्लियर है कि आपने कैश में इतने तक का माल बेच चुके हैं। तो आज मैंने Busy में आपके साथ दो टॉपिक कवर करें, जिसके अंदर पहला अकाउंट बुक और दूसरा अकाउंट समरी के एक एक पॉइंट को समझाया है। बाकी हम लोग अपनी अगली वाली क्लास में आउटस्टैंडिंग एनालाइज, इंटरेस्ट और डेप्रिसिएशन टॉपिक को कवर करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video.